Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, डेली सुबह साढ़े नौ बजे हम लोग railway group D 2018 के shift wise solution यहाँ पर कर रहे हैं। आज हम लोग करेंगे 25 यानी 25 सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन, ठीक है। तो सभी आप लोग जुड़ जाइए। और मैं आप लोगों को बता दूं, इस लेक्चर की पीडीएफ आप लोगों को Telegram channel science by Neeraj Jangid से मिल जाएगी। आप लोगों को मैं बता दूं दोस्तों, डेली 1 पीएम पे आप लोगों की क्लास होती है, जहां पर हम लोग science के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करते हैं, जो सीधे सीधे आप लोग को एग्जाम में देखने को मिलेंगे। यहां पर दोस्तों आप लोगों को क्लास में लाइव रैंक भी मिलती है। आप लोग यहां पर पधारिए, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, मेरा नाम सर्च कर करिए Neeraj Jangid, मुझे फॉलो करिए, इधर Special Classes में आपको क्लास मिल जाएगी। अगर आप नए स्टूडेंट हो तो एक बार कोड पूछा जाता है तो NEERAJ11 लगाइए और अनलॉक कर दीजिए। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं, railway group d के लिए एक science का मेरा फाउंडेशन बैच है। इवन आप लोग दोस्तों एनटीपीसी सीबीटी 2 या एएलपी जो आने वाली जो है, कंप्लीट सभी के लिए science हो जाएगी। कंप्लीट डिटेल में थोड़ी है फिजिक्स chemistry बायोलॉजी। 11 तारीख से ये शुरू हो रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं, रोज डेढ़ घंटे की क्लास है, जिससे हमारा समय पे सिलेबस हो जाए। साथ में आप लोगों को बूस्टर कोर्स भी फ्री मिलेगा, जो भी हमने करा था ना क्वेश्चंस वाला। और यहाँ पर आप लोगों का हर एक टॉपिक कवर होगा, छोटे से छोटा भी। तो आप लोगों का 12 महीने का Subscription मात्र और मात्र चार हजार रुपए का है। कोड लगाइएगा आपका प्यारा आपका दुलारा नीरज ग्यारह, नीरज ग्यारह कोड लगाएंगे तब आप लोगों को मेरा science का मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को केवल और केवल छत्तीस सौ का पड़ जाएगा नीरज ग्यारह लगाने के बाद में। यहाँ पर आप लोग मुझसे डाउट वगैरह, शानदार पीडीएफ, मजा आ जाएगा, ठीक है। ग्यारह तारीख से शुरू हो रहा है, इस बात का आप लोग विशेष ध्यान रखिएगा। और बाकी आप लोग Subscription अभी ले लो, क्योंकि जो बूस्टर कोर्स हो चुका ना वो तो पढ़ना स्टार्ट कर दो जब तक। चलो स्टार्ट करते हैं आज के पच्चीस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन। चलो गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है कि इनमें से किसका उपयोग सुगंध संकेतक, जिसको आप लोग इंग्लिश में ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर बोलते हो, इसके रूप में किया जाता है। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, वनीला, आंवला, इमली, फिटकरी। देखिए दोस्तों, इस इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? इंडिकेटर का मतलब होता है जो कोई ना कोई चीज को इंडिकेट कर रहा है, आपको किसी चीज के बारे में सूचना दे रहा है। और ऑल्फैक्टरी का मतलब क्या है? वो सुगंध के माध्यम से, अपनी स्मेल के माध्यम से क्या दे रहा है, आप लोगों को कुछ संकेत दे रहा है। जैसे आप लोगों को पता है, हमारे घर में जब एलपीजी गैस का सिलेंडर लीक हो जाता है तो अजीब सी स्मेल आती है ना, तो उनको सुगंध की वजह से संकेत मिल रहा है कि कहीं पर गैस लीक हो गई। समझ गए बात को? तो इनमें से कौन आप लोगों को अपनी सुगंध के कारण कुछ ना कुछ संकेत देता है, ये आप लोगों को बताना है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का, देखिए बहुत सारे जने ए ए बोल रहे हैं, चलिए ठीक है, ए आप लोगों का हो गया। तो वनीला कैसे आप लोगों का बताता है, देखो समझो, पहले तो आपको थोड़ी सी वनीला आइसक्रीम खिलाता है। तो वनीला तो आप लोग सभी जानते हो, आइसक्रीम आप लोगों ने जरूर खाई होगी कभी ना कभी, जाने ना अनजाने में। अब बात करते हैं दोस्तों, जैसे बात करते हैं ओनियन, प्याज आप लोगों ने जानते ही हो, वनीला आप लोग जानते हो। एक्चुअली क्या होता है, जब एसिड या बेस के कांटेक्ट में आप लोग लेकर आते हो ना इन चीज को, तो ये इनकी स्मेल क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। जैसे अगर हम लोग बात करें वनीला के कांटेक्ट में आप लोग एसिड लेकर आओ, वनीला में थोड़ा सा आपने एसिड डाल दिया, सूंघ के आप लोग देखोगे ना तो उसकी खुशबू बिल्कुल वैसे ही रहेगी जैसे पहले थी वनीला की। अगर आपने इसमें बेस डाल दिया, क्षार डाल दिया, तो इसकी जो स्मेल होती है ना, सुगंध, वो चली जाती है। तो अगर वनीला में कुछ डालने पर इसकी सुगंध चली गई तो आप लोगों को क्या संकेत मिलेगा कि जो आपने डाला था वो क्या था दोस्तों, बेस था, क्षार था। जबकि ओनियन में उल्टा है, ओनियन पे कुछ एसिड डालोगे ना तो प्याज में जैसे उसकी स्मेल आती थी वैसे रहेगी, बट अगर आप लोगों ने इसमें बेस डाल दिया, कुछ क्षार डाल दिया ना, तो इसकी जो भी आप लोगों की स्मेल थी ना वो क्या हो जाएगी, चल जाएगी। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, मतलब सेम है दोनों का आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। गुड मॉर्निंग आप सभी को। निम्नलिखित में से कौन एक ब्रायोफाइट नहीं है? दोस्तों ब्रायोफाइट आप लोग किसको बोलते हो? देखो यहां पर चार आप लोगों को प्लांट के नेम दिए हुए हैं, इसमें से ब्रायोफाइट कौन सा होगा? आइए पहले इस बात को समझिए। देखिए प्लांट बहुत प्रकार के होते हैं, आप लोगों को पता है। कोई प्लांट होते हैं जिनमें फूल वगैरह नहीं मिलते हैं, कोई प्लांट होता है जिनमें आप लोगों को फूल मिलते हैं, किसी में पत्तियां मिलेगी, किसी में नहीं मिलेगी। तो प्लांट आप लोग के बहुत सारे हैं, मैंने कई बार आप लोगों को बता दिया है ना, जैसे Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperm, Angiosperm. Gymnosperm को आप लोग हिंदी में बोलते हैं अनावृत बीजी और एंजियोस्पर्म को आप लोग हिंदी में बोलते हैं आवृत बीजी। अब क्वेश्चन ये आता है कि इनमें डिफरेंस क्या है। जैसे थैलोफाइटा वाले प्लांट क्या होते हैं दोस्तों, बहुत सिंपल होते हैं, ना ही इनमें तना होता, स्टेम होता, ना ही इनमें पत्तियां होती, ना ही इनमें जड़ होती, ना ही इनमें फूल होते, ना ही इनमें बीज होते। बहुत सिंपल आप लोगों के ही है। ब्रायोफाइटा में क्या होगा दोस्तों, स्टेम, तना तो इसमें भी नहीं पाया जाएगा, पत्ती तो इसमें भी पाई नहीं जाएगी। इसमें दोस्तों जड़ होगी बट इतनी वेल डेवलप्ड जड़ नहीं होगी जैसे बाकी आप लोगों को प्लांट में मिलता है। ऐसे जड़ के, ऐसे जड़ के जैसे कुछ नजर आएगा बट एक्चुअल में वो जड़ नहीं होती, ठीक है। फिर इससे डेवलप थोड़े से ये होंगे, फिर ये, फिर ये आप लोग के। अब आप एक चीज मुझे बताइए, जब मैंने आप लोगों को बॉटनी पढ़ाई थी, ये मैं अपनी क्लास का स्क्रीनशॉट लेकर आया हूं, क्या ध्यान है क्या आप लोगों को? मैंने आप लोगों को बताए थे ब्रायोफाइटा के एग्जाम्पल्स, आप लोग खोल के देखिएगा अपने नोट्स, अगर आपने गलती से बना लिए हो तो आप लोग देखो, इधर मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिखे थे, लिखे थे क्या? मैंने क्या बोला था, जो आपके लीवर वॉट्स वाले प्लांट होते हैं, हॉर्न वॉट्स होते हैं, मॉजेज होते हैं, ये सारे के सारे आप लोगों के किसमें आएंगे, ब्रायोफाइटा में आएंगे। मैंने बताया था कि आप लोगों को। तो देखो ये रिक्सिया जो प्लांट है, अभी जो आपको ऑप्शन में दिया हुआ है, ये एक लीवर what है। लीवर what का मतलब ये किस प्रकार का प्लांट है, ब्रायोफाइटा है। दोस्तों फ्यूनेरिया की अगर हम लोग बात करें तो यहां पर तो लिख ही रखा है फ्यूनेरिया किस प्रकार का प्लांट है, ये आप लोगों का ब्रायोफाइटा है, ठीक है। देखो देख देख रहे हो ना मॉज, मैंने आपको क्या था, मॉज, हॉर्न वॉट्स, लीवर वॉट्स, ये सारे किस में आएंगे, इसमें आप लोग के ब्रायोफाइटा में आएंगे। देखो ये आप लोग के मर्चेंटिया, ये भी आप लोग का लीवर what है।
तो लीवर वॉट होगा तो ये किस प्रकार का प्लांट होगा, ब्रायोफाइटा होगा। तो देखिए दोस्तों ये आप लोगों का कौन सा हो गया, ब्रायोफाइटा हो गया, ये आप लोगों का ब्रायोफाइटा हो गया, ये आप लोगों का फ्यूनेरिया के बारे में नहीं बताया ना मैंने आपको शायद अभी, हाँ फ्यूनेरिया बता तो दिया, ब्रायोफाइटा होगा। क्लियर, एक ऑप्शन बचा तो correct answer option number D हो जाएगा। बाकी मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, जो कारा है वो एक एल्गी का नाम है, एल्गी यानी शैवाल। कैसा एल्गी, ग्रीन एल्गी, हरे शैवाल का एक एग्जाम्पल है। तो जो आप लोगों के ग्रीन एल्गी होते हैं ना, हरे जो शैवाल होते हैं आप लोगों के, शैवाल क्या होता है सर, इनमें पत्ते, पत्तियां, जड़, तना कुछ भी नहीं होता है, तो थैलोफाइटा प्रकार के प्लांट है, ना कि आप लोगों का ब्रायोफाइटा। ठीक है, चलिए आंसर आप लोग बताएं इसका। क्वेश्चन अच्छा है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट आएगा इसमें, बताओ। आप लोगों से बोला जा रहा है यदि किसी तरंग की आवृत्ति को आप लोग दुगुनी कर दो, है ना, उसकी फ्रीक्वेंसी को आप लोग डबल कर रहे हो, तो उसकी वेवलेंथ पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। देखिए ये आप लोगों की कोई वेव है, कोई ये आप लोगों की तरंग है, तो एक सेकंड में ये कितनी साइकिल बनाती है, जैसे जैसे मान लो ये एक साइकिल, ये दो, ये तीन, ये चार, तो एक सेकंड में कोई वेव कितनी साइकिल बना रही है, इसी को आप लोग बोलते हैं फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति। ये बात आप लोग जानते हो। तो ये जो आप लोगों की वेव है कोई आगे चल रही है, इसकी कोई ना कोई स्पीड भी तो होगी, अरे कोई ना कोई इसकी चाल भी तो होगी। तो इसकी स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ, यानी आवृत्ति गुना तरंग दैर्ध्य, ये इसकी स्पीड का फॉर्मूला है। ठीक है, या आप लोग वेलोसिटी के बोल सकते हो। अब देखिए हर तरंग की कोई ना कोई स्पीड होती है। जैसे मैं बात करूं लाइट, लाइट भी तो एक वेव है, इसकी जो स्पीड होती है कितनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड होती है अगर बात करें एयर में। तो भाई स्पीड तो फिक्स ही रहेगी ना, ऐसे थोड़ी स्पीड बार बार चेंज हो रही है। ये वाली वैल्यू तो फिक्स रहेगी, ये वाली वैल्यू तो आप लोगों की फिक्स रहेगी। तो अगर आप लोग इसको बढ़ा रहे हो तो इसको कम होना पड़ेगा, इसको कम कर रहे हो तो इसको बढ़ना पड़ेगा। जैसे मैंने आप लोगों को बोला चार इंटू तीन बराबर होता है बारह, मैंने आप लोगों को बोला यार राइट में आप लोगों को बारह ही रखना है, तो आप लोगों के जैसे अभी तो चार इंटू तीन है, अगर मैंने चार की जगह छह कर दिया तो आपको तीन की जगह दो करना पड़ेगा, तभी तो ये बारह होगा। तो अगर एक चीज बढ़ा रहे हैं तो एक चीज कम करनी पड़ेगी, तभी ये चीज आप लोगों की क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो अगर इसको आपने एफ से टू एफ कर दिया तो इस लैम्डा को क्या करना पड़ेगा, लैम्डा बाई टू करना पड़ेगा, तभी टू से टू कटेगा, वापस एफ इंटू लैम्डा आएगा, तो आधी हो जाएगी। Correct answer option number D हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। चले आगे। और यार session को लाइक और शेयर करना मत भूलो, लाइक तो कर सकते हो बिल्कुल, एक टिक करने पे क्या जा रहा है। चलिए बताइए, इनमें से कौन सा तत्व है जो सेवनटीन्थ वर्ग से संबंधित नहीं है?
जैसे आप लोगों को पता है ना, ये हमारी पीरियोडिक टेबल है, इसमें जो वर्टिकल लाइंस होती है उसको आप लोग ग्रुप बोलते हैं, वर्ग बोलते हैं। तो यार अट्ठारहवें वर्ग में तो सारी की सारी इनर्ट गैस आती है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो यार देखो आर्गन आप लोगों का आ गया, इसको आप लोग हटाओ, ये अट्ठारहवें में आएगा, सत्रहवें में कहाँ से आएगा। बाकी यहाँ पर देखो आपका हीलियम हो गया, यहाँ पर आपका नियॉन हो गया, यहाँ पर फ्लोरीन होता है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ये सारे के सारे सत्रहवें में आते हैं। ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन, ये सारे के सारे सेवनटीन ग्रुप में आते हैं, ठीक है। चले आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। यदि एक लिफ्ट द्वारा किया गया कार्य एक हजार जूल है, कोई लिफ्ट है जो कितना वर्क कर रही है, थाउजेंड जूल, जिसमें 200 न्यूटन का सतत बल है। सतत बल का मतलब एक फोर्स है जो कंटिन्यूअस लग रहा है, है ना। तो आप लोगों को बताना लिफ्ट द्वारा तय की गई दूरी। तो सिंपल सी बात है यार, ये आप लोगों का लिफ्ट है, अगर ये लिफ्ट मान लीजिए ऊपर जा रही है तो जरूर इसके ऊपर ऊपर की ओर कोई फोर्स लग रहा होगा तभी तो ऊपर जा रही होगी, ठीक है। तो आप लोगों को बोला जा रहा है लिफ्ट द्वारा किया गया कार्य एक हजार जूल है, तो वर्क आप लोगों का क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो वर्क कितना दिया हुआ है आप लोगों को, एक हजार जूल, फोर्स कितना लगा हुआ है, दो सौ लगा हुआ है। तो आप लोगों को बताना है कि डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, विस्थापन कितना होगा। और अगर आप लोग एक सरल रेखा में चल रहे हैं तो जितना विस्थापन होता है उतनी दूरी होती है। तो दूरी बोल दो, विस्थापन बोल दो, बात एक ही। इसको मैं एक्स मान लेता हूं, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा आप लोगों का, एक हजार बट्टे दो सौ। करेक्ट आंसर आप लोग का हो जाएगा पांच मीटर, है ना, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, सिंपल। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर बताइए आप लोग। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आंसर आप लोग बताइए। देखो आप लोगों को बोला जा रहा है तीस किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु है जो पांच मीटर पर सेकंड के वेग से गति कर रही है, वस्तु में निहित गतिज ऊर्जा कितनी है ये आप लोगों को बताना है। देखो बात को समझिए मेरी बात को, जैसे कोई भी एम द्रव्यमान की वस्तु है, अगर ये v वेग से चलती है तो इसमें गतिज ऊर्जा कितनी होती है, एक बट्टे दो एम वी स्क्वायर होती है। क्लियर है क्या? तो एक बट्टे दो एम का मान कितना है, एम का मान है तीस, वेग का मान कितना है पांच, पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। तो तीस बट्टे दो आप लोग का हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह इंटू पच्चीस करना है, बाकी आपको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। आपको पता है ऊर्जा, चाहे गतिज ऊर्जा हो, स्थितिज ऊर्जा हो, उष्मीय ऊर्जा हो, सभी का मात्रक जूल होता है। यहाँ पर आप लोगों को देखो पास्कल दिया हुआ, कोई प्रेशर थोड़ी निकालना था, इसको हटा दो, ये kilogram into metre per second, आपको कोई संवेग थोड़ी निकालना था, न्यूटन कोई फोर्स थोड़ी निकालना था, आप लोगों को एनर्जी निकालनी थी, एनर्जी का मात्रक जूल होगा यार। Correct answer option number B, solve करने की जरूरत ही नहीं है आप लोगों को। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर आप लोग बताएंगे।
क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे सिंपल क्वेश्चन है। और देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग बिल्कुल भी ये ना समझिए कि सर यार ये वाले जो क्वेश्चन मुझसे बन गए तो मतलब मेरी, आप लोग इस बार के एनटीपीसी सीबीटी 1 के क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन का लेवल काफी अच्छा है, तो केवल आप लोग इससे जज मत करो भैया, ये 2018 के क्वेश्चन है, अभी चल रहा है 2022, 4 साल पुराने हैं। अभी आप लोग रिसेंट में अभी आप लोग आईसीएआर के क्वेश्चन उठा के देख लो, पता पड़ जाएगा लेवल आप लोगों को। यूपीएसआई के उठा के देख लो, आप लोग एनटीपीसी सीबीटी 1 के उठा के देख लो। मैं आपको डरा नहीं रहा, बस मैं आप लोगों को बोल रहा हूं कि आपकी तैयारी अच्छे लेवल पे रखना। मैं आप लोगों को बहुत सारी, जैसे 1 बजे वाली क्लास आप लोगों को फॉलो करनी है, कुछ बच्चों को लगता है सर यहाँ तो क्वेश्चन सिंपल है, वहां पर हार्ड है, कुछ भी हार्ड नहीं है, वो भी सारे प्रीवियस ईयर के ही है। बस यहाँ पर मैं Group D 2018 के करवा रहा हूँ, जो आप लोग कहीं ना कहीं बहुत बार पढ़ चुके हो, इसलिए आप लोगों को सिंपल लग रहा है। बट रिसेंट में आप देखोगे कितने अलग अलग प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं और इतने अच्छे अच्छे आए हैं क्वेश्चन। तो बताओ, आयरन की अभिक्रिया आप लोग जब कॉपर सल्फेट से करवाओगे तो आप लोगों को मिल रहा है F E S O four plus copper. तो आप लोगों को बताना किस प्रकार की अभिक्रिया। देखो सिंपल सी बात है, आप लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शन कब बोलते हो, जब दो रिएक्टेंट, दो अभिकारक मिलके एक उत्पाद बनाए। क्या यहां पर दोनों मिलके एक बना रहे क्या? नहीं, तो कॉम्बिनेशन तो बिल्कुल भी नहीं है। क्या एक से दो या तीन चीजें मिल रही है क्या? क्या डीकंपोजिशन हो रहा है क्या? नहीं, तो ये भी नहीं है। क्या कुछ चीज जल रही है क्या? नहीं, ये भी नहीं है। एक ही ऑप्शन बचा। हालांकि आप लोग देख भी सकते हो आयरन ने क्या कर दिया, कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, भाई तू हट तेरी जगह मैं बैठूंगा, तो F E S O four plus copper बन गया। तो ये आप लोगों की डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, यानी विस्थापन अभिक्रिया है। चलिए आंसर बताएंगे आप लोग। Dash is an ore of mercury, इनमें से कौन सा मरकरी यानी पारे का अयस्क है? देखो समझो मेरी बात को, कोई भी मेटल होती है ना, कोई भी धातु होती है, कोई भी मेटल यानी कोई भी धातु होती है ना, वो प्योर स्टेट में नहीं पाई जाती। आप लोगों को बताया तो ऑक्साइड स्टेट में मिलेगी या कार्बोनेट स्टेट में या सल्फाइड स्टेट में। क्लियर है? जैसे बात करें मरकरी यानी पारा, जिसका सिंबल होता है एच जी, क्योंकि मरकरी का जो लैटिन नेम होता है वो होता है हाइड्रोनियम। तो दोस्तों ये जो मरकरी होता है ना, जब आप लोग का सल्फाइड स्टेट में मिलता है ना, तो इसी को आप लोग बोलते हैं सीनेबार। अब ये मैं आपको बताऊं रियल में देखने में कैसा लगेगा। देखो आप लोगों को ये है आप लोगों का सीनेबार, देखो ये रहा, जिसका एक नाम और है, इसका दूसरा नाम कौन है कोई बता सकता है? दोस्तों इसका दूसरा नाम है वर्मिलोन। इसका दूसरा नाम क्या है? वर्मिलोन। अब इससे आप लोग क्या निकालते हो? मरकरी निकालते हो। तो इसमें से आप लोगों से मरकरी या पारे का अयस्क पूछा था, correct answer option number C हो जाएगा। दोस्तों हेमेटाइट किसका अयस्क है? हेमेटाइट और मैग्नेटाइट से आप लोगों को मिलेगा आयरन यानी लोहा, यानी ये लोहे के अयस्क हो जाएंगे। बॉक्साइट से आप लोगों को मिलेगा एल्यूमिनियम, यानी ये एल्यूमिनियम का अयस्क हो जाएंगे। अब देखिए ये क्वेश्चन इस बार के एनटीपीसी सीबीटी 1 में पूछा गया था कि इनमें से कौन से अयस्क में आयरन की परसेंटेज सबसे ज्यादा होती है।
जैसे भैया जब आयरन आप लोगों को इस स्टेट में मिलता है Fe2O3 में, इसको हेमेटाइट बोलते हैं। जब इस वाली में मिलेगा तो इसको मैग्नेटाइट बोलते हैं। जब आप लोगों का इस वाली हाइड्रेटेड फॉर्म में मिलेगा तो लिमोनाइट बोलेंगे। जब कार्बोनेट फॉर्म में मिलेगा तो इसको सिड्राइट बोलेंगे। तो दोस्तों कार्बन का परसेंटेज सबसे ज्यादा किसमें आप लोग का मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट में 72.4% आप लोगों का कार्बन पाया जाता है। सिमिलरली जैसे आयरन के इतने सारे अयस्क हैं, एल्यूमिनियम के भी बहुत सारे हैं। ऐसा थोड़ी केवल बॉक्साइट ही है आप लोगों का एल्यूमिनियम का अयस्क। दोस्तों ये आप लोग क्रायोलाइट भी है, केओलिन भी है, कितनी बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, तो इनके आप लोग नाम याद रखिएगा, ठीक है। चले बताओ आंसर। पृथ्वी पर किसी वस्तु का द्रव्यमान 10 किलोग्राम है तो पृथ्वी पर इसका भार आप लोगों को बताना है। सिंपल सा आप लोगों का क्वेश्चन है। देखो बात को समझो, द्रव्यमान आपको 10 किलोग्राम दिया हुआ है, यानी m का मान आप लोगों को दिया हुआ है 10 केजी। समझ में आ गई? कोई दिक्कत? आप लोगों से भार पूछा है, देखो भार क्या होता है आप लोगों का mg होता है, है ना। वेट का फॉर्मूला m इंटू जी होता है। m का मान आपको दिया हुआ है 10, g का मान जब तक नहीं बोला जाए 10 ना ले, अगर इधर लिखा हुआ है जी 10 लो तब 10 लो, वरना आप लोगों को 9.8 ही लेना है। तो जब आप लोग इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 98 हो जाएगा। और mg क्या है, ये एक प्रकार का फोर्स ही तो है, तो नीचे की ओर लग रहा है, तो 98 न्यूटन आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए निम्न में से कौन सा कृमि हाथी पांव का कारण बनता है? दोस्तों ये जो एलिफेंटिसिस लिखा हुआ है ना, एक्चुअली ये डिजीज का नाम है लिम्फेटिक फाइलेरिसिस, जिसको आप लोग हाथी पांव के नाम से भी जानते हो। तो आपको बताना है बेसिकली ये वाली जो डिजीज होती है वो कौन से वॉर्म की वजह से होती है। इन सबसे पहले मेरा एक क्वेश्चन है, इन सबसे पहले मेरा क्वेश्चन है, इसका आंसर तो हर कोई बता देगा सर, इसका अच्छा इसका भी हर कोई नहीं बता पाएगा। पहली बात तो अभी आएंगे ये, मैं आप लोगों को बताऊंगा, बिल्कुल क्वेश्चन बच्चों जैसे दे दिए, बहुत कम आपका आसान कर दिया। पहले आप लोग समझो, पहले आप समझो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि यार ये जो वॉर्म होता है ये क्या होता है, ये वॉर्म क्या होता है, कृमि क्या होता है, कौन मुझे बताएगा? मुझे तो बस इसका आप लोग जवाब दीजिए, वॉर्म क्या होता है, मुझे आज तक समझ में नहीं आया, आज तक समझ में नहीं आया ये वॉर्म क्या होता है, कौन बताएगा? कमेंट में मैं आप लोगों के उत्तर दे रहा हूं, मतलब उत्तर चेक कर रहा हूं, आप लोग समझाइए जिससे बाकी बच्चों की भी हेल्प हो। वॉर्म क्या होता है बताओ।
राउंड वॉर्म, राउंड वॉर्म गलत, लीच, पैरासाइट, कीड़ा, वायरस, एनिमल, पैरासाइट, एस्केलमेंथिसिस, प्लेटीहेलमिन्थिसिस, सब गलत है। आज आप लोगों को ऐसी चीज जानने की मिलेगी वॉर्म के बारे में, जो आप बोल रहे हो ना नेमा थोड़ा फेमा थोड़ा पता नहीं क्या क्या बोल रहे हो, तो ये सारी की सारी अधूरी जानकारी है। इसलिए मैं आप लोगों से, मेरे को भी अधूरी जानकारी, इसलिए मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आपको बता सकता है वॉर्म क्या है? वॉर्म जो long animal with thin body, अच्छा और बताओ, फंजाई है। दोस्तों एक्चुअली में वॉर्म जो है वो है एक एनिमल ही। अब आप लोग बोलोगे सर एनिमल आप लोग किसको बोलते हो? अब देखो ये एक ऐसा एनिमल है जो कभी आप लोगों की आंखों में मिल जाएगा, जब कभी आप लोगों की इंटेस्टाइन आपकी आंतों में भी मिल, मिल जाएगा आप लोगों को ये वॉर्म। तो आप लोग बोलोगे सर एनिमल तो हम लोग उसको बोलते हैं ना हाथी को, शेर को। मैंने तो बचपन में पढ़ा था, पांच एनिमल के नाम बताओ, मैंने तो ये बताया था हाथी, शेर, कुत्ता, बिल्ली, गाय। देखो एनिमल आप लोग किसको बोलोगे बायोलॉजी के नजर में? एनिमल किसको बोलते हैं भैया? आप भी एक एनिमल है, ठीक है। तो देखिए एनिमल क्या होते हैं, समझो ऐसे आप लोगों के जीव जिनमें कौन सी कोशिका पाई जाती है, यूकैरियोटिक सेल पाई जाती है, जो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, यानी प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते, अपना भोजन नहीं बना सकते। दोस्तों जिनकी कोशिका के चारों ओर सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, इनको आप लोग बोलते हैं एनिमल। तो भैया वॉर्म भी एक एनिमल है। अब सर ये एनिमल दिखता कैसे है आप लोग ही मुझे बताइए। तो देखो भैया आप लोगों को यहां पर एक चीज दिखेगी, दिखा क्या वॉर्म? ये आ गया, ये वॉर्म है। अब आप हर किसी ऐसे को भैया वॉर्म नहीं बोल देंगे। अब इसमें आप लोगों को क्या खास बात नजर आ रही है, पहले तो आप लोग ये देखो इसमें खास बात क्या नजर आ रही है। तो दोस्तों जो वॉर्म होता है ना, जब आप लोग इसको गूगल करोगे वॉर्म के बारे में क्या लिखा होगा कि worms are many different distantly related bilateral animals. मतलब कुल मिला के ये एनिमल है, ये बात तो आपको क्लियर है ही, ये तो मैंने ही आप लोगों को बता दी, ठीक है। इनकी दोस्तों जो बॉडी होती है ना वो सिलेंड्रिकल होती है, ये बोला जा रहा है, एक ट्यूब की जैसी इनकी बॉडी होती है। जैसे अभी आप लोग देखो इसकी जो बॉडी है वो एक छोटी ट्यूब की जैसी है ही नहीं है, सिलेंड्रिकल है ही नहीं है। बट हर वॉर्म की जो बॉडी होती है वो सिलेंड्रिकल नहीं होती, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। इन्होंने लिख दिया और इनकी गलती नहीं है यार, क्या लिखे, क्योंकि वॉर्म, हर वॉर्म अलग अलग प्रकार का होता है, कोई सिलेंड्रिकल शेप का होगा, कोई बिल्कुल फ्लैट होगा। समझ में आ रही है बात को, ठीक है।
दोस्तों इनमें नो लिम्ब नो आईज, इनमें आईज वगैरह कुछ भी नहीं होती। चलो ये बातें इन्होंने बता दी। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से दूसरा है, आपने बोला कि वॉर्म जो है एक एनिमल है, आपने बताया। दोस्तों आप लोगों को पता है जितने भी एनिमल्स होते हैं ना, उनको उनकी विशेषताओं के आधार पर आप लोग अलग-अलग फाइलम यानी अलग-अलग संघ में रखते हैं। जैसे किसी को आप लोग पोरीफेरा फाइलम में रखते हैं, ऐसे आप लोगों के एनिमल जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं उसको ऑर्थोपोडा फाइलम में रखते हो, किसी को आप लोग मोलस्का फाइलम में रखते हो, किसी को कॉर्डेटा फाइलम में रखते हो, किसी को प्लेटी हेलमिन्थेसिस में रखते हो, किसको किसमें, किसको किसमें। मेरा क्वेश्चन ये है कि वॉर्म को आप लोग कौन से फाइलम में रखोगे? दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से इसलिए पूछ रहा हूं, इतना इसलिए डिटेल में बता रहा हूं क्योंकि तभी जाके आप लोगों के सारे कंफ्यूजन दूर होंगे। अगर आप लोगों को क्वेश्चन रटने में तो वो भी बता के भग जाता वुशेरिया बैनक्राफ्टी है इसका आंसर, बट आप ऐसे मत समझो। बताओ इसका आंसर बताओ, आप लोग कौन से फाइलम में रखोगे इस वॉर्म को, जबकि एक एनिमल है? बताओ बताओ आंसर बताइए आप लोग। नेमाटोडा में रखेंगे, कुछ जने बोल रहे हैं सर नेमाटोडा में रखेंगे, ठीक है। कुछ बोल रहे हैं एनेलिडा में रखेंगे। देखो मेरी बात को आप समझो दोस्तों, वॉर्म जो होते हैं ना, वॉर्म भी आप लोगों के अलग अलग टाइप के होते हैं, समझो मेरी बात को। जैसे कोई कोई वॉर्म, जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना कि जितने भी आप लोग, अब ये आपका केचुआ है ना, केचुआ भी एक प्रकार का वॉर्म है। ये जो अर्थवॉर्म है ना, केचुआ, ये भी एक प्रकार का वॉर्म है। तो यार वॉर्म भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। कुछ वॉर्म आप लोगों को ऐसे मिलेंगे जिनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, खंडित होती है। जैसे आप लोग अर्थवॉर्म, इसमें वॉर्म आ रहा है नहीं आ रहा अर्थवॉर्म में, यानी केचुआ भी एक प्रकार का वॉर्म है। अर्थ क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अर्थ पे रहेंगेगा ये आप लोगों के, है ना। देखो क्या इसकी बॉडी सेगमेंटेड है क्या? देखो ये कुछ खंड बना हुआ है इसकी बॉडी पे, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, देख पा रहे हो आप लोग? तो आप लोगों के कुछ वर्म होते हैं जिनकी बॉडी होती है सेगमेंटेड, और जिनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, मैं बोलूं सेगमेंटेड वर्म्स जो होते हैं ना, उसको आप लोग कौन से फाइलम में रखते हो? एनिलिडा फाइलम में रखते हो। दोस्तों कुछ आप लोगों को वर्म मिलेंगे बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल प्लेट की जैसे, जिसको आप लोग चपटे कृमि भी बोलते हो, फ्लैट वॉर्म्स भी बोलते हो। तो जितने भी आप लोगों के फ्लैट वॉर्म्स होते हैं उसको आप लोग कौन से फाइलम यानी कौन से संघ में रखते हो? प्लेटी हेलमिन्थेसिस फाइलम में रखते हो। दोस्तों कुछ आप लोगों को वॉर्म मिलेंगे सिलेंड्रिकल शेप के, ऐसे गोल मिलेंगे, ऐसे गोल है ना, जैसे ये आप लोग को ऐसे मिलेंगे, तो उसको आप लोग कौन से फाइलम में रखोगे? नेमाटोडा फाइलम में रखोगे। इसलिए नेमाटोडा फाइलम वाले में जितने भी आप लोग के वर्म्स आते हैं ना, उसको आप लोग राउंड वर्म यानी गोलकृमि भी बोलते हैं। तो ये चीज आप लोगों को समझ में आई कि जितने भी वर्म्स होते हैं आप लोग आंख बंद करके नहीं बोलेंगे कि यार इसको एनलिडा में रखेंगे या नेमाटोडा में रखेंगे या प्लेटी एलमिन्थिसिस में रखेंगे, या समझ रहे हो बात को। तो वर्म भी अलग अलग प्रकार के होते हैं दोस्तों। एक कॉन्सेप्ट समझ में आया तो आप लोग थम्स अप करके मुझे बताइए। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। ये जो हाथी पाव रोग पे आता है, जो क्वेश्चन था, ये बात करते हैं। तो दोस्तों ये जो हाथी पाव रोग होता है ना, ये आप लोगों के एक वॉर्म की वजह से होता है। अब बात आती है कि सर ये वॉर्म का नाम क्या है। दोस्तों उस वॉर्म का नाम है आप लोगों का वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी। सर आप मुझे बताइए इसको मैं कौन से फाइलम में रखूंगा? तो दोस्तों ये जो वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी का जब आप लोग शेप देखोगे ना, तो ये थोड़ा सा आप लोगों का क्या होता है, राउंड वाला होता है, राउंड। तो राउंड वॉर्म वाले जो आप लोगों के होते हैं, इसको आप लोग कौन से फाइलम में रखते हो? राउंड वॉर्म वाले को अभी मैंने बताया नेमाटोडा फाइलम में आप लोग रखोगे, ठीक है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि सर ये आपके बॉडी में आया क्यों? आपके पैर में से आया, आपके पैर में इंफेक्शन हो रहा है, मतलब आपकी बॉडी में वो आया हुआ कहीं ना कहीं। बिल्कुल दोस्तों, एक्चुअली में जो वॉर्म होते हैं ना, ये आप लोगों के पैरासिटिक नेचर के होते हैं, यानी परजीवी प्रकृति के होते हैं। परजीवी प्रकृति का मतलब क्या है, जैसे आप हम लोग क्या करते हैं, हम अपना भोजन खुद नहीं बना सकते, फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, तो हम लोग भी क्या है, हेटेरोट्रॉफ्स है, विषम पोषी किसी दूसरे पे डिपेंडेंट है। ये भी आप लोगों के फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, ये भी हेटेरोट्रॉफ्स है, ये भी विषम पोषी है। बट ये किस प्रकार के विषम पोषी है, परजीवी, मतलब किसी की दूसरे की बॉडी में रहकर उससे न्यूट्रिशन लेंगे। तो जब ये आप लोगों के वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी वाले आप लोगों के जो वॉर्म जब आपकी बॉडी में आ जाएंगे तो कुछ पांव आपका कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, हाथी के जैसा हो जाएगा, बिल्कुल मोटा सा। तो इसी डिजीज को आप लोग बोलते हैं हाथी पांव रोग। और इसके जो वॉर्म का नाम है वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी है। तो भैया मजा तब आता जब यहाँ पर वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी दिया होता, कि चार आप लोगों के नाम दिए होते, इन्होंने तो पता नहीं क्या क्या दे दिया। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, राउंड वॉर्म आ जाएगा ना। देखो एक्चुअली इसका आंसर इन्होंने सी दे रखा है, फाइलेरियल वॉर्म। अब देखो फाइलेरिसिस, मैंने आप लोगों को क्या बताया, जो एलिफेंटिसिस डिजीज है ना, इसका दूसरा नाम क्या है आपका, लिम्फोटिक फाइलेरिसिस। तो वो जो फाइलेरिसिस डिजीज जिस वॉर्म से होता है उसको इन्होंने फाइलेरियल वॉर्म बोल दिया। तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। समझ गए बात को। और अगर इसके शेप की बात करें तो ये एक प्रकार का राउंड वॉर्म है। तो करेक्ट आंसर अभी के लिए आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए, तो ये सारी चीजें समझ में आ गई ना वॉर्म के बारे में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है। डैश सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक विकिरण है। मैंने आप लोगों को कल बताया था कि जो हॉट फर्नेस होता है, जो भट्टी होता है, उससे जो आप लोगों के रेडिएशंस निकल रहे हैं वो कौन सी होती है, इंफ्रारेड होती है। जबकि सन से काफी तरह के रेडिएशंस निकलते हैं, उन्हीं में से एक है आप लोगों का अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। दोस्तों ये हम लोग इसको हानिकारक मानते हैं, क्यों? क्योंकि इसकी वजह से आप लोगों के जो स्किन होगी ना, त्वचा होगी, उसमें डिफरेंट तरह के दोस्तों इन्फेक्शन, इवन दोस्तों स्किन कैंसर भी हो सकता है। दूसरी चीज मैं बताऊं, इसकी वजह से आप लोगों का सनबर्न भी हो सकता है।
आपने देखा होगा ना सनबर्न, आप गूगल पे डालोगे फोटो जिसको आप लोग हिंदी में है ना, मतलब जिनकी बॉडी बहुत ज्यादा गोरी हो जाती है, वो क्यों हो जाती है? देखो आप लोग मुझे बताओ, आपने देखा होगा हर व्यक्ति का रंग अलग अलग होता है, किसी का थोड़ा सा, जैसे मेरा थोड़ा सा सांवला है, किसी का फेयर होता है, किसी का कैसे, किसी का कैसे, ठीक है। और आप लोगों को यह भी पता है कि जो इस पृथ्वी पे, इस अर्थ पे अलग अलग जगह जो रोग लेते हैं उनका जो रंग होता है वो अलग अलग होता है। इसके पीछे कारण क्या होता है, मेरी बात को आप लोग समझिए दोस्तों। सन से जो ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आती है ना, इनका ऑब्वियसली बात है हमारी स्किन की सेल्स पे प्रभाव पड़ेगा। हमारी स्किन की सेल से एक पिगमेंट निकलता है। पिगमेंट आप लोग किसको बोलते हो? ऐसे आप लोगों के सब्सटेंस, ऐसे पदार्थ जिनसे रंग मिलता है। तो हमारी स्किन को जो रंग मिलता है वो कौन से पिगमेंट की वजह से मिलता है? मेलेनिन की वजह से मिलता है। तो अगर भैया अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस बहुत ज़्यादा होगी तो इनसे जो निकलने वाला आप लोगों का पिगमेंट है वो आप लोगों का क्या होगा, ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से जो रंग होता है ना थोड़ा सा डार्क होता है। अगर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन धूप में आप लोग कम निकल रहे हो, अल्ट्रा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के कांटेक्ट में कम आ रहे हो, तो स्किन से निकलने वाला पिगमेंट जिसका नाम मेलेनिन है उसकी मात्रा कम होगी और आपका रंग थोड़ा सा क्या होगा दोस्तों, साफ होगा। क्लियर है क्या? ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। अब अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन है ना, इसके में नुकसान तो होता है, इसका फायदा भी है। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से ही हमारे बॉडी में जो विटामिन डी है इसके निर्माण की प्रक्रिया बहुत तेज हो जाती है आप लोग की। तो चलिए करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होगी कौन सी, तो देखिए ये रेडिएशन क्या है, एक प्रकार की वेव है और हर तरंग की कोई ना कोई तरंग दैर्ध्य होती है। मैंने आपको बताया था सबसे ज्यादा जो तरंग दैर्ध्य होती है वो रेडियो वेव्स की होती है, सबसे कम होती है गामा की, गामा से ज्यादा एक्सरे की होती है, फिर अल्ट्रावायलेट की होती है, फिर आप लोग की विजिबल की होती है, इंफ्रारेड की, फिर माइक्रोवेव्स की। तो विजिबल से आप लोगों का जस्ट पहले आता है अल्ट्रावायलेट, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। चलो आंसर बताइए, परमाणु क्रमांक छप्पन वाला तत्व किस ब्लॉक से संबंधित है? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, S block, P block, D block, F block. देखो बात को समझो, आप लोग ये क्वेश्चन हर कोई बता देगा क्योंकि आप लोगों को पता है ये पीरियोडिक टेबल है, यहाँ पर सत्तावन था लेंथेनम का, इसके आगे चौदह तत्व को आप लोगों ने इधर रखा है। दोस्तों छप्पन वाला तो इधर ही मिलेगा, आप लोगों को ब्लॉक बताना है, ब्लॉक कौन सा होगा, एक तो ये बताना है। और आप लोग मुझे बताइए छप्पन परमाणु क्रमांक वाले उस तत्व का नाम भी बताइए, तत्व का नाम भी बताइए, उस तत्व का नाम भी बताइए भैया, कॉपर का है छप्पन या जिंक का है, किसका है, दो चीज आप लोग को बतानी है। तो देखिए छप्पन वाला तो आप लोगों को कहां पर मिलेगा, एस ब्लॉक में मिलेगा। क्यों मिलेगा, देखो ये आप लोगों का ये नई पीरियोडिक टेबल, इसी को देख लेते हैं एक बार। देखो ये आप लोग के जो वर्टिकल लाइंस होती है उसको ग्रुप बोलते हैं, वर्ग बोलते हैं। पहला वर्ग, ये दूसरा वर्ग, और पहला वर्ग और दूसरा वर्ग वाला ये जो ब्लॉक है ना, इसी को आप लोग एस ब्लॉक बोल रहे हो। पी ब्लॉक तो आप लोगों का तीसरे वर्ग से स्टार्ट होता है, तो यहां पर कहीं ना कहीं आता है आप लोगों का लेंथेनम सत्तावन वाला, यानी छप्पन वाला तो इधर ही इधर ही अटका रहेगा, तो छप्पन वाला आप लोगों को मिलेगा एस ब्लॉक में। और छप्पन वाला होता कौन सा है? बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, ये बी ए वाला होता है ना, बेरियम। देखो मैं आपको बताऊं, ये वाला बी ए जिसका एटॉमिक नंबर 56 है, नाम बेरियम है। देखो ये रहा आप लोगों का बेरियम, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। तो 56 के जस्ट बाद में जो 57 है वो तो आप लोगों का आ जाएगा डी ब्लॉक में, जबकि ये वाला आप लोगों का कौन से ब्लॉक में रहेगा? एस ब्लॉक में रहेगा। ठीक है, चले आगे, चलिए आंसर आप लोग बताएं। सर एसएससी जेई 2023 का बैच कब से स्टार्ट होगा? दोस्तों अभी कोई प्लान नहीं है, जब होगा आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, बाकी आप लोग एसएससी जेई के Subscription पे आप लोग पढ़ सकते हो, वहां पर बहुत सारे टीचर पढ़ा रहा है, कंप्लीट आप लोगों को कोर्स मिल जाएगा। एसएससी जेई का आप लोग Subscription ले लीजिए, SSC JE and state AE code use कर लीजिएगा NEERAJ11 आप लोग, ठीक है, नीरज 11। तो यहां पर आप लोगों को सभी कोर्सेज मिल जाएंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अनअकैडमी पे, नीरज 11 लगा लीजिएगा, ठीक है, N double E R A J double one. चलिए बात करते हैं पानी का वाष्पीकरण किस पर होता है। करेक्ट आंसर बताइए, ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, बताइए। डी होगा, ए होगा, बी होगा, क्या होगा? अब कुछ जने बोल रहे हैं सर क्या बच्चे जैसे क्वेश्चन करवा रहे, ये भी की है कि डी होगा, चल आप करोगे ऐसे, एग्जामिनर करेगा ऐसे, नहीं है इसका डी सही आंसर, बताओ अब क्या करो। देखो सारे धमाधम डी दे रहे हैं, अब देख लो आप, एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जिसने कुछ अलग दिया हो, सबने डी दिया है और सबके सब गलत है, सबका गलत है। तो चलो दूसरा बताओ, डी को तो मैंने एलिमिनेट कर दिया, अब आप मुझे बताओ दूसरा क्या हो सकता है। दूसरा बताइए, ए बी सी क्या हो सकता है, आप दूसरा बताओ आप। सर बी, आपको डी को छोड़ दिया आपने, ए होगा फ्रीजिंग टेम्परेचर, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलेगा, इससे पहले नहीं, एग्जैक्ट इसी पे आप लोगों का वाष्पीकरण होगा क्या? वाष्पीकरण का मतलब क्या है? वाटर जो आप लोगों का लिक्विड स्टेट में आपने उसको हीट दी, जिसकी वजह से वो वेपर में कन्वर्ट हो गया, मतलब लिक्विड का वेपर में कन्वर्ट होना ही आप लोगों का इवेपोरेशन है, वाष्पीकरण। कुछ बोल रहे सर इसी वाले टेम्परेचर पे होगा, और इस टेम्परेचर पे तो पानी जमता है यार। कुछ बोल रहे हैं एट ऑल टेम्परेचर, तो ठीक है भाई, यहां पर देखो ये पानी रखा हुआ है, इस ग्लास में पानी है। अभी शायद यहां का टेम्परेचर कितना है, 26 डिग्री सेल्सियस है मेरे रूम का टेम्परेचर, तो फिर ये वाष्पीकरण क्यों नहीं हो रहा इसका? इसका वाष्पीकरण क्यों नहीं हो रहा? अगर आप बोल रहे हो सर वाष्प बन गई, आप हमको बता ही नहीं रहे, वाष्प बन गई, लो बताओ अब तो क्या है इसका आंसर? फिर चैलेंज करें इस क्वेश्चन को, चैलेंज कर दे क्या? गलत है यार, ऐसे थोड़ी डी होना चाहिए सर। तो दोस्तों देखो, आप मेरी बात को समझो, मैं आपको बताऊं science ऐसा सब्जेक्ट है ना, हम लोगों को लगता है कि हाँ भाई science बहुत इजी है, मैं टफ भी नहीं है, टफ तो बिल्कुल भी नहीं है, बट यार इसको आप लोग कॉन्सेप्ट से समझा करो, ये हिस्ट्री नहीं है राजा के नाम याद रख लिए, रानी के नाम याद रख लिए, किलो के नाम याद रख लिए, उनका जन्म दिवस कब आता है ये नाम याद रख लिए और कहानी हो गई। यहां पर आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझना ही पड़ेगा यार, चाहे फिजिक्स हो के आप रटो कुछ भी मत, जितना आप लोग रटोगे science को उतने आप लोगों के क्वेश्चन गलत होंगे। अभी ये वॉर्म वाला क्वेश्चन था, मैं इतना एक्सप्लेन क्यों किया, क्योंकि इससे मैंने आपको कम से कम 10-12 कंफ्यूजन दूर कर दिए, नेमाटोडा क्या होता है, ये सारी चीजें। तो सेम आप लोग रटो मत, अब इसके पीछे कॉन्सेप्ट है दोस्तों। इस इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आप लोगों को मेरा एक वीडियो देखना पड़ेगा जो मैंने 16 दिसंबर 2018 को पढ़ाया था। इस टॉपिक का नाम है साइकोमेट्री, और आप लोग देखोगे आपको ये भी समझ में नहीं आएगा क्योंकि जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चे हैं वो इसको समझ सकते हैं। तो फिर सर हम कैसे समझे ये बताओ, आप लोगों के लिए मैं काम बहुत आसान करता हूं, कैसे देखो इसका आंसर आप लोग ध्यान रखो ऑप्शन नंबर सी। अब आप लोग बोलेंगे सर सी कैसे ध्यान रखो, आप मुझे एक चीज बताओ, आप लोग क्या बोलते हो, आपने जब बॉटनी पढ़ी थी आपने बताया था कि जो पौधों में जो पत्तियां होती है ना इसमें बहुत छोटे छोटे छेद होते हैं जिसको आप लोग स्टोमेटा बोलते हो, आपने पढ़ा था ना। जब ये स्टोमेटा खुलते हैं तो सूर्य का प्रकाश इसमें पड़ता है, जो एक्स्ट्रा वाटर होता है, पानी होता है, वो वाष्प बन के उड़ जाता है। ये आप ही ने बताया था ना मुझे, आप ही ने पढ़ा था ना। तो एक चीज मुझे बताओ, आपके बाहर का टेम्परेचर अभी कितना है? 20, अरे दिन में मान लो 30, 32, 33 इतना हो जाएगा यार, हो जाएगा ना। जबकि पानी को वाष्प बनने के लिए तो 100 डिग्री सेल्सियस चाहिए यार, जबकि आप बोल रहे हो सर 25, 30, 35 पे वाष्प बन गया, तो किसी भी टेम्परेचर पे हो सकता है। अब आप लोग बोलोगे सर ऐसा कैसे, समझो मेरी बात को। देखो एक्चुअली में जैसे आप लोगों को पता है पानी का बॉइलिंग पॉइंट प्रेशर के साथ में कम ज्यादा होता है नहीं होता, वैसे ही एक चीज पे और डिपेंड करता है जिसको हम लोग बोलते हैं partial pressure of water vapour. अब वो इतना डेप्थ में नहीं जा सकता, ना ही आपको समझने की जरूरत है, सिंपल से बात ध्यान रखो, इसका आंसर सी होगा। इसका मैंने एक एग्जांपल आप लोगों को बता भी दिया, क्योंकि जब आप लोगों के पत्तियों से जब आप लोगों का, और ये क्वेश्चन मैंने आपको एक बजे वाली क्लास में पूछा था, अगर आपको ध्यान हो तो मैंने डेढ़ दो महीने पहले पूछा था कि बताओ ऐसा क्यों होता है। या फिर आप लोग, और मैं एक चीज बताऊं दोस्तों, आप एक काम करो, आप छत पे जाओ, छत पे थोड़ा सा आप लोग पानी डोल दो, आप लोग दो घंटे बाद में जाके देखोगे पानी आपको मिलेगा ही नहीं, पानी वाष्प बन के उड़ गया। अब कैसे वाष्प बन गया? पानी को वाष्प बनाने के लिए तो 100 डिग्री सेल्सियस चाहिए ना। अभी तो ऊपर छत पे जाके देखोगे कितना है, 30 डिग्री सेल्सियस, 32 डिग्री, अरे 50 मान लो, फिर भी कैसे आपका वेपरेट हो गया तो ध्यान रखेंगे किसी टेम्परेचर पे हो सकता है, वो उसके प्रेशर पे डिपेंड करता है, ठीक है। चलो आ जाओ, आंसर आप लोग बताएंगे। वेग और समय का गुणनफल क्या देता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, मास, अच्छा वेग और समय का गुणनफल बताना। चलो यार अच्छा क्वेश्चन बताओ, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। वेग और समय का गुणनफल, देखिए आप लोगों को पता है वेलोसिटी क्या होता है आप लोग का, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो अगर मैं टाइम को इधर लेके आऊं तो वेलोसिटी इंटू टाइम क्या बन जाएगा आप लोगों का, डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन बन जाएगा। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आंसर आप लोग बताएं। सर हैवी ड्राइवर का पीडीएफ कहां पर मिलेगा? वहीं मिलेगा। दोस्तों एक बार लाइट गई यार, ये बैटरी बंद करके आता हूँ मैं, आवाज कर रही है, जल्दी से इसका आंसर बता दो। चलिए ठीक है, तो देखिए 418 ओम प्रतिरोध की कुंडली में इतनी करंट फ्लो हो रही है इतने मिनट के लिए, तो आप लोगों को बताना कितनी उष्मा उत्पन्न होगी। देखो आप लोगों को पता है कोई भी वायर में मान लीजिए इसका रेजिस्टेंस आर है, इसमें करंट आई फ्लो हो रही है, तो जब भी किसी वायर में करंट फ्लो होती है ना तो उसमें हीट डेवलप होती है। जो हीट डेवलप होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है, I square into R into T. I का मान कितना दिया हुआ है, पॉइंट तीन, पॉइंट तीन को क्या लिख दो, तीन बट्टे दस, तीन बट्टे दस को आप लोग क्या कर दो, तीन बट्टे दस इंटू तीन बट्टे दस। आर का मान कितना है, रेजिस्टेंस का मान कितना है, चार सौ अट्ठारह है। कितने समय में आपको निकालना है, एक मिनट, एक मिनट का मतलब साठ सेकंड, ठीक है। अब चलिए इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, ये आप लोगों का एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो गया, कोई दिक्कत, मैंने कुछ बहुत बड़ा तो नहीं करा। चलो नौ, ये छह नाम हो जाएगा आप लोगों का, देखो नाइन इंटू सिक्स हो जाएगा, six nine fifty four, fifty four into four one eight upon ten, इतने जूल आपके पास में हीट डेवलप होगी। बट आप लोगों से आंसर किसमें पूछा जा रहा है, कैलोरी में पूछा जा रहा है। दोस्तों आप लोगों को पता है एक कैलोरी में कितना होता है, चार दशमलव एक आठ जूल होता है। तो अगर मैं आप लोगों से बोलूं एक जूल में कितनी कैलोरी होती है, एक बट्टे चार पॉइंट एक आठ कैलोरी होती है। क्लियर है क्या? तो इतने जूल में टोटल कैलोरी कितनी होगी, तो चौवन इंटू चार सौ अट्ठारह बट्टे दस इंटू एक बट्टे चार पॉइंट वन एट, इसको सॉल्व कर लीजिए। मेरे हिसाब से पाँच सौ चालीस आप लोगों का आ रहा। अरे बहुत सिंपल हो गया। तो देखो देखो क्या हुआ है यहाँ पर, ये चार सौ अट्ठारह है और ये आप लोगों का क्या है फोर पॉइंट वन एट, तो चार सौ अट्ठारह आप लोगों से कैंसिल हो जाएगा चार पॉइंट एक आठ से, इधर आ जाएगा सौ, तो ये नीचे दस है तो सौ बटे दस आपका दस हो जाएगा, चौवन इंटू दस पांच सौ चालीस, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो कैलोरी में आप लोगों को कन्वर्ट करना था इसको। आंसर बताइए इसका। तांबे और जस्ता के साथ कांस्य बनाने के लिए डैश तत्व जोड़ा जाता है। दोस्तों आप लोगों को ब्रॉन्ज बनाने के लिए क्या करते हो, देखो ये आप लोगों का पढ़ाया हुआ है मैंने अलॉय, तो ब्रॉन्ज आप लोगों का किससे बनता है, कॉपर से और टिन से। कॉपर अट्ठासी परसेंट, टिन बारह परसेंट। जबकि आप लोगों का जो ब्रास होता है, जो पीतल होता है, वो कॉपर और जिंक से बनता है। वहां पर कॉपर सत्तर परसेंट, जिंक तीस परसेंट, ठीक है। तो कॉपर और टिन से आप लोगों का बनेगा, तांबा और तांबा और जस्ता के साथ नहीं, तांबे के साथ कांस्य बनाने के लिए कौन सा तत्व जोड़ोगे, टिन जोड़ोगे, जिसका सिंबल एसएन होता है, क्योंकि इसका लैटिन नेम स्टेनम होता है, ठीक है। तो जस्ता नहीं मिलाते आप, dash element is added with zinc, है ना, केवल कॉपर और टिन चाहिए आपको, कॉपर और टिन चाहिए, जिंक नहीं चाहिए। चलिए आंसर आप लोग बताएं, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कार्बनिक पदार्थों के अपघटन द्वारा पृथ्वी की सतह के नीचे बनने वाले ईंधन को आप लोग क्या बोलोगे? दोस्तों कार्बनिक पदार्थ आप लोग किसको बोलोगे, जिसमें कार्बन पाया जाता है। हमारी बॉडी में भी आपको कार्बन मिलेगा, प्लांट में भी कार्बन मिलेगा। तो एक्चुअली क्या होता है, जब कोई मान लेते हैं कोई एनिमल की बॉडी है ना, हम भी एक प्रकार के एनिमल है, कोई एनिमल की बॉडी या प्लांट की बॉडी, प्लांट है ना, आप लोग के बहुत समय तक आप लोग के दबे रहते हैं ना, तो वो आप लोगों के क्या बन जाते हैं, एक फ्यूल की तरह कार्य करते हैं ना, उनसे आप वो आप लोग का फ्यूल बन जाते हैं। तो इन फ्यूल को आप लोग क्या बोलते हो, फॉसिल फ्यूल, जीवाश्म ईंधन आप लोग बोलते हो। Correct answer option number D हो जाएगा, ठीक है। तो फॉसिल फ्यूल आप लोगों का क्या हो जाएगा, basically they are formed underground, जमीन के नीचे बनते हैं, from the remains of dead plants and animal. जो आप लोग के डेड प्लांट्स और एनिमल के जो अवशेष होता है ना, ये बहुत समय तक जब जब दबे रहते हैं ना, इससे आप लोगों को क्या बनता है, फॉसिल फ्यूल बनता है। चलिए आप लोग आंसर बताएं इसका, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का डैश के अनुपात में मिश्रण एक्वारेजिया कहलाता है। दोस्तों आप लोगों को पता है एक्वारेजिया, जिसको आप लोग अम्ल राज भी बोलते हो, इसका इस्तेमाल कहां पर होता है, जो नोबल मेटल होती है ना, नोबल मेटल किसको बोलते हो, जो किसी से रिएक्ट नहीं करती है, बहुत कम रिएक्टिव होती है, जैसे सोना इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आप लोगों का, प्लेटिनम इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। तो इनको गलाने के लिए आप लोगों को बहुत खतरनाक स्ट्रॉन्ग एसिड चाहिए होते हैं। तो आप लोग यहाँ पर दो खतरनाक स्ट्रॉन्ग एसिड को क्या कर रहे हो, मिक्स कर रहे हो। कौन कौन से होता है, एक तो नाइट्रिक एसिड होता है और एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड। किस रेशियो में होता है, यहाँ पर तीन आ गया तो इधर एक करो, यहाँ पर एक था तो इधर तीन करो, तो एक अनुपात तीन। तो नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का अनुपात कितना होता है, एक अनुपात तीन। Correct answer option number D हो जाएगा। देखिए आप लोगों का कुछ इस प्रकार से आप लोगों को नजर आएगा। कभी आप लोगों से इसका कलर पूछ लिया जाए कि एक्वारेजिया का कलर क्या होता है, तो इसका कलर होता है दोस्तों येलोइश ऑरेंज होता है। और ये आप लोग का एक मिक्सचर है नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, वन रेशो थ्री इसका क्या हो जाएगा, अनुपात हो जाएगा। चलिए बताइए, किस प्रकार का प्रजनन अधिक विविधता ला सकता है? रीजनरेशन, बडिंग, सेक्सुअल, असेक्सुअल। देखो एक चीज आप लोग समझिएगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप लोग किसको बोलते हो? जहां पर दो पेरेंट्स होते हैं, जैसे मान लो फादर है, मदर है, फिर इनसे क्या बन रहा है, बच्चा बन रहा है। जबकि असेक्सुअल में एक ही पेरेंट से क्या बन जाता है, बच्चा बन जाता है। तो यार आप लोगों को पता है जब यहां पर बच्चा बनेगा तो भैया फादर से कुछ चीज आएगी, मदर से कुछ चीज आएगी, तो ऑब्वियसली बात है ये जो आप लोगों का बच्चा होगा ना एग्जैक्ट फादर के जैसे होगा ना मदर के जैसे होगा, इसमें वेरिएशन ज्यादा होगा। जबकि असेक्सुअल में वेरिएशन बहुत कम आता है। मैं ये नहीं बोल रहा वेरिएशन नहीं होता, वहां पर बहुत कम आता है। तो ज्यादा वेरिएशन आप लोगों को कहां पर मिलेगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मिलेगा। जैसे यहां पर आप लोग देखो दो बच्चे हैं, फिर भी आप लोग थोड़ा सा डिफरेंस इनमें पहचान जाओगे, क्लियर, जबकि सेम फादर सेम मदर से हुए। नेक्स्ट, तो आज के इतना हो गया दोस्तों। डेली 1 पीएम पे आप लोगों को पता है science के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराता हूं, बिल्कुल फ्री क्लास होती है, इसको मिस मत करो। क्लास में लाइव रैंक मिलेगी, टेलीग्राम पे लिंक डाल देता हूं 1 बजे से पहले, ठीक है, तो सीधे आप लोग वहां पर जुड़ जाया करिए। और प्यारे दोस्तों, जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतजार था, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था बूस्टर सीरीज मेरा one of the best premium course था जो मैंने डिजाइन करा था। आपको पता है कितने शानदार क्वेश्चन, सारे कॉन्सेप्ट वगैरह मैंने वहां पर करवाए। यहां पर अब मैं आप लोगों को लिए लेकर आ रहा हूं थ्योरी बैच। आप लोगों को पता है दोस्तों फिजिक्स, chemistry, बायोलॉजी तीनों की कंप्लीट मैं आप लोगों की थ्योरी करवाऊंगा। कंटेंट आप लोग देखोगे बिल्कुल मजा आ जाएगा, आप लोगों को लगेगा ही नहीं कि यार आपने कभी पहले कुछ पढ़ा, इतनी सारी चीजें आप लोगों को सीखने को मिलेगी। यहां पर पीडीएफ आप लोग देखना बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोगों के लिए बनाई गई है, जिससे पढ़ते ही आप लोगों को बिल्कुल मजा आ जाए, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट सिस्टमेटिक, बिल्कुल आप लोगों का फ्लो फ्लो चार्ट में आप लोगों का होगा, आपका हर एक टॉपिक कवर होगा। आप लोगों को बताया दोस्तों, जब आप लोग कंटेंट देखोगे, यूट्यूब का देखोगे, इसका देखोगे, तो आप लोग को होता है मेहनत में कहीं कमी नहीं रहती। दूसरी चीज आप लोग को बोलने की जरूरत ही नहीं कि सर पीडीएफ वगैरह सब बढ़िया मिलेगी ना इधर। आप लोग को बताया यूट्यूब पे मैं इतना कंटेंट लेकर आता हूँ, इतना डिजाइन करके लेकर आता हूँ, तो भाई यहाँ के तो आप लोग बात छूट जाइए, भूल जाइए, मतलब टेंशन लेना ही नहीं है। दोस्तों जो अभी अभी मेरा बूस्टर कोर्स हुआ है क्वेश्चंस का, वो वाला कोर्स भी आप लोगों को इसमें मिल जाएगा जब आप लोग Subscription लोगे। 12 महीने का आप लोग लीजिए, 12 महीने तक आप लोगों को सब कुछ मिलेगा। चार हजार रुपए का Subscription है मात्र और मात्र। कोड लगाइए NEERAJ11, ये आप लोगों को छत्तीस सौ रुपए में मिल जाएगा। और जब आप लोग इसके कंटेंट देखेंगे तो मतलब छत्तीस सौ भी इसके लिए आप लोगों को लगेगा कुछ भी नहीं है, कंटेंट का लेवल आप लोगों को बताए और क्या होगा ये भी आप लोग देखोगे, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे एक बजे वाली क्लास में और आप लोग के बूस्टर कोर्स ग्यारह अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। Bye bye, take care.